हाई गाईज कैसे हैं आप सब लोग आई होप सो आप सब लोग बहुत अच्छ होंगे अपने लाइफ को अच्छे से एंजोई कर रहेंगे तो कल हुई थी बारिश और बारिश के बाद मैं टैरिस का ड़न पर आई तो मुझे देखने को में लिए बहुत प्यारी प्लांट हैं और मैं आज ये ट्रिक अपने लेमन प्लांट पर आस्माने वाली हूँ तो कितने अच्छे से ख्रो कर रहें ना आप देख रहें कि हरी हरी पत्या और चमक रही हैं बहुत अच्छे से तो ये ट्रिक है कि आपके जो फ्रूट्स के छिलके होते हैं वेज़िट कोई में नहीं प्याकना है है तो आपको सबसे पहले करना है अपने प्लांट की असपास हुड़ाइ बहुत ध्यान से करनी हैrd로 विशू को बिना रखिए ग्या है क्योंकि यह रूरрез 테러리 damage हो जाएंगी तो हमारा plant मर जाएगा बहुत आराम से करना हैं आराम से करने के बाद आप सारी मिट्टि को silma करतीजी हैं कि मिट्टी को silma करने के कि बाद को क्या करना है जो आपकी और पुर्फिशके छेलके हैं और जो आपके फलो के के बाद vegetable से हम उसको उपर डाल देंगे मिट्टी जो हमने खटी की थी मिट्टी खटी करने के बाद हम उसको हाथों से हलका सा थप थपा देंगे ताकि हमारे फलो के और सब्चो के छिल के बाहन ना देखें मैं इसमें पानी नहीं दूँगी क्योंकि मेरे प्लांट में अभी नमी है तो मैं दो दिन भाद ही पानी दूँगी सेम प्रोसेस में अपने दूसरे प्लांट में भी करूंगी तो इससे क्या होता है कि हमारे जो छोटी से होता है का nutrition चाहिए हमारे plant को instant nutrition तो हम इस तरह से हम कर सकते हैं अपने plants में तो यह सबसे best होता है और अगर हम खाद का process आजमाते हैं जैसे कि आप सबको पता हुआ कि चन वेस्ट से जो compost तयार की जाते हैं उसमें तीन से चार महीने लग जाते हैं और फिर इतना तो कोई wait नहीं कर पता लेकिन अगर हम चाहते हैं एक्तम से हमारे plant को हम एक जल्दी से rich nutrition दें तो इससे best process और कोई हो नहीं सकता तो यह सब करने के बाद हम इसको भी अपने मिटी से cover कर देंगे तो आप देख रहोंगे पानी की अभी नमी बनी वी है तो plants को जरूत नहीं है मेरे plants को अभी extra पानी की और extra पानी देना भी न चाहिए पानी तभी देना चाहिए जब हमारे plants की एक इंचे तक की मिटी आपको सुखी दिखें तभी आप पानी देजिए तो यह मेरे मैंने दिया है अपने दोनों नीम्बू plant में तो इसकी चमक कितने अच्छी है ना मतलब और यह देखें आप एक butterfly भी तुलसी जी पर आखर बैठ गई है तो जो बारिश के बा मत proceso कि लो कि ना मतं तुलसी चरी चरल एखर भी उा पर भी यह मेद मो मत대श के तो जो एंचे तो ललसी स्वी मेरे मतलuben तो भी तो ना मतल्य मतलबू यहं किर एंचे